एक आरजे जो कि देर रात तक एक होरर शो करती है जिसमें वो मिश्टरी और होरर की कुछ ऐसे कहानिया सोनाती है जो कि लोगों के साथ रियल में हुई हैं जहां अलग-अलग लिसनर्स भी फोन करके अपने साथ हुई इन अजीब और गरीब घटनाओं को शेयर करते हैं मगर आज की रात आरजे को पता नहीं था कि वो खुद भी एक ऐसी ही कहानी का पार्ट बनने वाली है अब वो कैसे चलिए जानते हैं आज की मिश्टरी होरर एंथोलोजी मुवी नाइट मेर दी नाइट स्टोकर में कहानी की शुरुआत एक आरजे कैंडी से होती है जो कि ले अकेले सो नहीं पाएंगे अब कैंडी अपने स्टूडियो में अकेली है क्योंकि इतनी रात को वो खुद को उसी माहोल को महसूस करना चाहती है जो कुछ भी उसकी कहानी के किरदारों के साथ हो रहा है अब शो शुरू करते हैं कैंडी पाती है कि उसके किसी फैन ने उसके आवाज की तारिफ करती हुई एक गिफ्ट भीजा है ये एक लिप्श्टिक थी और चूंकि ये कलर कैंडी को काफी पसंद था तो वो उसे लगा लेती है अब यहां से कैंडी आज रात की अपनी पहली कहानी सुनाने लगती है कहानी है है हैलन की जो कि अपने पती के साथ एक विरन सोसाइटी में शिफ्ट हुई है एक ऐसी सोसाइटी जिसके सारे के सारे घर बिलकुल खाली पड़ी है अब हेलन भी यहां इसलिए रहने आई है क्योंकि उसका फोटोग्राफी बिजनस अब पूरी तरह से डूब गया है और उसकी फाइनेंशियल हालत अब काफी में लड़ाई होती रहती है जहां हेलन घर पर अकेली खुद को दुनिया से कटा हुआ महसूस करती है अब एक सुबह हेलन की आँख खुलती है जहां उसे बाहर से किसी की आवाज आती है यहां वो पाती है कि वहां कई सारी आवार फोक्स उसके कच्रे से खाने का सामन डू करके खुद का मन बहला पाती है अब सब कुछ तो खाली पड़ा था तो हैलन सिर्फ वहां घूम रही आवार फोक्स के फोटोस लेने लगती है मगर अब वो पाती है कि उन फोक्स को देखकर उसे काफी खुशी महसूस हो रही है वो उनका पीछा करती है उनके फोटोस लेती ह और अब धीरे धीरे हैलन सिर्फ से उपसेश्ट होने लगती है क्योंकि वे कितनी फ्री है ना कोई भंधन ना कोई जिमेदारियां बेना किसी उमीदों के फ्री लाइफ जीना और अब तो वो दिन रात सिर्फ वोक्स के साथ ही रहती जैसे कि उनमें कोई यंदेखा अनका जुडाव हो और अभी यहीं एक चीज थी जो कि उसे अच्छा महसूस करवा रही थी जहां उसका खुद का पती उसे अंजान सा लगने लगा था और अब तो रोजाना जैसे ही उसका पती काम पर जाता वो पूरा दिन सिर्फ और सिर्फ फोक्स के साथ गुजारती अब एक र कर हैलन से पूछने लगता है कि यह तुम्हें क्या हो गया है इतने दिनों से तुम मुझसे दूर होती जा रही हो और तुम्हारे कैमरे में यह अजीब से फोटो कैसी मगर अब तक हैलन पूरी तरह से बदल चुकी थी और वो वहां से भागने लगती है वो वहां से ऐसे और अब तक चार दिन गुजर चुके हैं जहां हैलन उस दिन के बाद से घर नहीं लोटी और उसका पती उसे ढून रहा है जहां उसने हैलन के गुम होने के पोश्टर्स भी लगा दिये हैं मगर यहां कोई रहता ही नहीं तो इन्हें देखेगा कौन आप कुछ दिन बाद फि उनों एक दूसरे को देखते रह जाती हैं क्योंकि उस फोक्स की आँखे बिलकुल हैलन की तरह थी अब केंडी कहती है कि लिसनर्स आपको क्या लगता है क्या सच में हैलन एक फोक्स बन गई या अपनी पतनी के दूर होने के बाद उसके हस्बेंड को कोई ये ब्रहम हुआ था और ये थी आज रात की पहली अजीब और गरीब कहानी अब केंडी के पास ब्रेक की दोरान एक ओलर जैक का फोन आता है और वो कहता है कि वो केंडी को देख सकता है और वो तो उसे बहुत पहले से देख रहा है जब उसने उसी की दी हुई लिप्श्टिक लगाई थी अब केंडी शुरू में तो घबराती है कि कहीं कोई उसे श्टोक तो नहीं कर रहा मगर उसे लगता है कि कोई वीवर उसे डराने के लिए मज़ा कर रहा है और वो यहां से फोन कार्ट देती है अब केंडी एक कोलर बोब की कहानी बताना शुरू करती है जिसका दावा है कि वो पैरलल यूनिवर्स में जा चुका है ये कहानी है बोब की जो की अपने रूम में बैठकर टीवी देख रहा था मगर अचानक से उसके टीवी में सामने लोबी की सीटीवी फूटेज चलने लगती है जिसमें एक मास्क पहने हुए आजमी किसी लड़की को मार रहा है अब बोब थोड़ा घबराता तो है मगर उसे कन्फरम करना था तो वो अपने उसी होलवे में जाता है कि क्या सच में ऐसा ही हो रहा है मगर वो पाता है कि ये सीन तो वहीं है मगर वो लड़की यहां आई नहीं है यानि कि वो समय में कुछ दिर पहले आ गया है मागर कैसे उसे भी समझ नहीं आ रहा था कि तभी वो लड़की उस आदमी से बस्ते हुए आती है और वो आदमी अब बोब पर भी अटेक करने लगता है जहां वो लड़की इस बार नीचे भाग जाती है और बोब भी डर कर वापिस से अपने रूम में आ जाता है और जल्दी से पोलिस को कॉल करने लगता है मगर अब वो टीवी में देखता है कि हूलवेज में उसी का एक और वरजन जा रहा है जहां उसके पीछे वही मास्क पहने हुए आदमी खड़ा है और इस बार वो उसके एक और वरजन को चाको से मार डालता है मगर बोब तो अपने रूम में था तो उसका एक और वरजन मर कैसे सकता है क्या उसने किसी और पैरलल यूनिवर्स की कोई फूटेस देख ली जिसमें उसका वरजन उस मास्क वाले आदमी के हमले से बच नहीं सका या उसका पूरा अपार्टमेंट ही कुछ समय के लिए पैरलल यूनिवर्स में शिफ्ट हो गया था गैस वाट ये पहली अब वो पूरी उमर सुलजा नहीं पाएगा आप केंडी कहती है कि ये काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी जहां उसका एक लिसनर क्लेम कर रहा है कि वो कुछ समय के लिए एक पैरलल यूनिवर्स में चला गया था आप केंडी ने दूसरी कहाने खत्म की ही थी कि फिर से जैक का फोन आता है वहीं जैक जिसने पहले केंडी के लिए लिप्श्टिक भीजी और फिर उसे फोन करके कहा कि वो उसे देख सकता है और वो इस बार केंडी को एक किस्सा बताता है कि कैसे उसने एक काफी फेमस और सुन्दर लड़की को उसके कुछ दोस्तों के साथ एक बार में देखा मगर वो लड़की उसका फाइदा उठाते हुए उस बार के सबसे महंगी ड्रिंक ना सिर्फ खुद पीती है बलकि अपने दोस्तों को भी पिलाती है जिसके बाद वो अपने दोस्तों के साथ उसका मजाग उडाते हुए चली जाती है उसने उसी का मज़ाग उड़ाया जिसकी तीन महीनों की सेलरी उसने ड्रिंक में पी ली थी अब कैंडी को रियलाइज होता है कि वो लड़की कैंडी खुद ही थी जिसने कुछ हफ़ते पहले किसी के साथ ऐसा ही किया था जब वो अपने दोस्तों के साथ पालटी करने गई थी अब केंडी कहती है कि अच्छा तूँ वहीं हो और केंडी यहां से उससे माफी मांगती है मगर जैक कहता है कि उसने गलत आदमी को इंसल्ट कर दिया और अब उसे इसकी सजा भूगतनी होगी वहीं एक और कोलर की कहानी अब शूरू होती है जहां एक फिल्म प्रोडूशर टेड एक एमपलोई सेरा की साथ एक बंद हो चुके होस्पिटल में आया है दरसल इस होस्पिटल में रात होते ही कोई औरत लोगों को दिखाई देती है सो टेड उसी पर फिल्म बनाने के लिए खुद उसे देखनी आया है अब सेरा टेड को इसी होस्पिटल में होई एक सची घटना बताने लगती है कि लगभग सो साल पहले यानि के 1920 में एक मेरी नाम की नर्स यहां काम करती थी वहीं टेड उसे कहानी सुनाते हुए शूट कर रहा था यहां सेरा बताती है कि जब मेरी के बच्चे की मोथ हुई तो वो मेंटली काफी परिशान हो गई जिसके बाद उसे इसी कमरे में कई सालों चक बंद रखा गया जहां वो सिर्फ एक ही बात दोहराती रही कि मुझे मेरा बच्चा चाहिए और फिर एक दिन मेरी ने खिड़की को तोड़कर उसके कांच से खुद की जान ले ली अब दोनों ही ये नोटिस नहीं करती कि उनके पीछे कोई आहट हो रही है जैसे कोई उनका पीछा कर रहा हो अब सेरा टैड को एक डिलिवरी रूम में ले जाती है जहां मेरी के बच्चे के पैदा होते ही उसे मार दिया गया यहां सेरा कहती है कि जब मेरी को बच्चा पैदा हुआ डोक्टर को लगा कि वो कोई शेतान है तो उसे पैदा होते ही अपने हाथों से मार डाला यहीं फर्च पर उसी डोक्टर की एक पुरानी फोटो भी पड़ी थी और सेरा यहां से एडमिट करती है कि यह डोक्टर उसके गरेट ग्रेट ग्रेंट फादर थी और वो आज पहली बार इसी होस्पिटल में आई है सहरा आगे कहती है कि शायद से उसके ग्रेंट फैदर सही थी क्योंकि इस से पहले उन्होंने कभी किसी के साथ ऐसा नहीं किया था वहीं कुछ लोगों ने ये भी कहा कि डोक्टर ने बेबी को इसलिए मार दिया क्योंकि उनके मेरी के साथ नाजायद संबन्द थी और वो बेबी उन्हीं का था तो खुद को सोसाइटी के सामने बेई जट होने से बचाने के लिए उन्होंने ऐसा किया अब सहरा ये कहानी टेड को बता ही रही थी कि तभी वहां किसी बच्चे की रोने की आवाज आती है मगर बंध हस्पिटल में कोई बच्चा कैसी रो सकता है दोनों देखने भगते हैं मगर अब तक सारे दर्वाजे बंध हो चुके थी सेरा डर जाती है कि कहीं वे कहानिया सच नहो और वो बाहर जाने का रास्ता ढूने लगती है मगर उसके पीछे से टेड पर एक औरत अटेक कर देती है जबकि सेरा लगाता रोई जा रही थी कि उनके साथ ऐसा कौन कर रहा है और वो उन्हें घर जाने दे तब ही उसके सामने एक पुराने जमाने की डॉल रखी हुई दिखाई देती है और उसके पीछे से एक औरत कहती है कि उसे उसका बच्चा वापिस चाहिए सेरा समाच जाती है कि ये मेरी ही है जिसकी रूह इतने सालों बाद भी यहीं भटक रही है सेरा डरकर भागने लगती है और वो पाती है कि टेड को किसी ने बहुती बुरी तरह से चीर फाड़ कर मार डाला है सेरा डरकर भागने के लिए मेरी के पुराने कमरे में जाती है वहीं कमरा जहां मेरी कई सालों तक बंद रही वहीं मेरी पीछे पीछे ये कहते हुए आ रही थी कि उसे उसका बच्चा वापिश चाहिए और फिर पीछे से उसी कमरे का दर्वाजा बंद हो जाता है अब क्या मेरी सेरा के ग्रेंट फादर की सजा उसे मार कर दे देगी या फिर वो सेरा को उसी कमरे में कई सालों तक तर्पा कर रखेगी जैसा कि उसे खुद रहना पड़ा था आपको क्या लगता है कि उसने सेरा के साथ क्या किया होगा केंडी यहां अपने विवर से पूछने लगती है अब केंडी ओफ एर हुई ही थी कि फिर से जैक का फोन आता है और वो कहता है कि अब उसका सबक सिखने का वक्त आ चुका है अब यह सुनते ही केंडी पूलिस को जल्दी से फोन करने लगती है मगर वो पाती है कि जैक उसके रूम में घुसाया है जहां उसके एक हाथ में वाइन है वहीं एक हाथ में कुलाडी है केंडी डरकर जल्दी से भाग कर बातरूम में चुपने जाती है वहीं जैक अब उसके पीछे पीछे जाने लगता है और कहता है कि आज बदले की रात है और वो कुछ भी करके बच नहीं सकती और जैक अब केंडी को बाथरूं के बाहर एक कहानी सुनाने लगता है दो बहनों आर्था और एली की कहानी जहां दोनों डोक्टर्स हैं और काफी दूर अपनी माँ से मिलने जा रही हैं अब चूंकि काफी लेट हो गया था तो दोनों रास्ते में रोक कर कुछ खाने का सामान लेने लगती है मगर वो शोब भी बंद थी तब ही पीजे से एक कार आती है वहीं आर्था दूर अपने कार से ये सब देख रही थी कि तब ही उस अंजान कार से कोई आदमी आकर एली को जल्दी से कार में ले जाने लगता है आर्था देखती है कि उसी कार की बैक सीट पर एक खूं से लचपत औरत लेटी हुई है जो कि चिला चिला कर मदद मांग रही थी अब वो आदमी एली को पकड़ कर अपने कार में ले जाने लगता है वहीं आर्था अपने कार के पीछे चुपकर पॉलिस को फोन करने लगती है कि कोई उसकी बहन को किड़नेप करके ले जा रहा है अब वो आदमी जल्दी से अपनी कार लेकर कहीं भागने लगता है और आर्था अपनी कार से उसका पीछा करने लगती है और साथ ही वो पोलिस को भी फोन कर रही थी और अब तक वे काफी छोटे रोड पर आ चुके थी जहां फोन में ध्यान होने के कारण आर्था की कार उस अबी की कार से टकरा जाती है और वो कार सीधा सामने पेड़ से जा टकराती है आर्था यहां अपने कार से निकल कर उन्हें देखने जाती है जहां वो पाती है कि कार में एक बड़ा पेड गुस गया है जिससे वह मौझूद सभी की मौत हो चुकी है लेकिन उसकी बहन एली के हाथों में एक नवजात शिशू है जो कि रोए जा रहा है और यहां से आर्थार येलाइज करती है कि उससे कितनी बड़ी गलती हो गई है अब हुआ कुछ यहूं कि वो आदमी कोई किड़ने पर नहीं बलकि अपनी प्रेगनेंट वाइफ को लेगर जा रहा था और उसकी वाइफ प्रेगनेंसी के खून में लटपत थी और वो डिलिवरे के लिए उनसे मदद मांग रही थी तो चूंकि एली भी एक डॉक्टर थी तो वो खुद ही उनकी मदद के लिए उनकी कार में जा बैठी जिसके बाद वो आदमी तेजी से होस्पिटल की और जा रहा था मगर आर्था को लगा कि वो उसकी बहन और उस औरत को किड़नेप करके भाग रहा है तो उसने गलती से उनका एक्सिडेंट करवा दिया जिसमें उसकी बहन तो मारी ही गई अब वो फैमिली भी मारी गई और बचा तो है सिर्फ उनका बच्चा जहां आर्था पूरी तरह से टूट चुकी थी मगर अब वो कुछ भी नहीं कर सकती अब जैक जो यहीं कहानी बाथरूम के अंदर केंडी को सुना रहा था वो कहता है कि ये कहानी पूरी तरह से सच है और केंडी को भी आर्था की तरह किसी को पहले से जज़ नहीं करना चाहिए था उस रात उसने अपने दोस्तों के सास्थ उसका बहुत मजाक उड़ाया वो भी उसकी सारी सेविंग्स खर्च करवाने के बाद मगर उसे सोचना चाहिए था कि उसे इसका हर जाना भी बुगचना पढ़ सकता है और यहां से वो दर्वाजे पर कुलाडी से वार करने लगता है और जैक केंडी को अब दो ओप्शन्स देता है या तो वो खुद ही दर्वाजा खोल दे जिससे जैक उसके साथ वो कर पाएगा जो कि वो करना चाहता है यानि के इंटिमेट होना या फिर वो खुद ही दर्वाजा तोड़कर अंदर आएगा और उसे जान से मार कर उसके साथ वो सब कर सकता है जो वो करना चाहता है अब केंडी पहला ओप्शन चुनती है और धीरे से दर्वादा खोल देती है और कहती है कि वो जो कुछ चाहे उसके साथ कर सकता है और जैक यहां से अंदर चला जाता है अब कुछ दिर बाद केंडी बाथरूम से बाहर आती है और वापिस से अपने सुनाने के लिए और यहां से बातरूम में दिखाया जाता है कि जैक वहां मरा पड़ा था जिसे कि कैंडी ने उसे की गुलाड़े से काट काट कर मार डाला था वहीं आखिर में कैंडी यह कहते हुए शो खत्म करती है कि यह है नाइट मेर रेडियो जहां होरर स्टोरी कभी ख खत्म हो जाती है तो पूरे वीडियो में आपको कौन से स्टोरी सबसे ज्यादा अच्छी लगे कोमेंट्स में जरूर से बताएं ठैंक्यू